Daily current news में अभी की खबर है Pingali Venkayya की जयंती। खबर को देखते हैं। आज यानी 2 अगस्त को राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइनर Pingali Venkayya की जयंती है। इस मौके पर बड़े पैमाने पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर Pingali Venkayya के नाम से एक डाक टिकट भी जारी होगा। अब Pingali Venkayya के बारे में देख लेते हैं। इनका जन्म 2 अगस्त 1876 को आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में हुआ था। वेंकैया ने अफ्रीका में एंग्लो बोअर युद्ध के दौरान ब्रिटिश सेना में एक सैनिक के रूप में काम किया था। वेंकैया का गांधीवादी सिद्धांतों में दृढ़ विश्वास था। विजयवाड़ा में महात्मा गांधी से मुलाकात के दौरान उन्होंने गांधी जी को ध्वज के विभिन्न डिजाइन दिखाए थे। राष्ट्रीय ध्वज की आवश्यकता के मद्देनज़र गांधी जी ने तब वेंकैया को 1921 में राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक में एक नए सिरे से डिजाइन करने के लिए कहा। वेंकैया द्वारा डिजाइन किए गए ध्वज को हम तिरंगा के रूप में जानते हैं, जिसमें केसरिया, सफ़ेद और हरे रंग की तीन पट्टियां हैं। ध्वज को आधिकारिक तौर पर 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा अपनाया गया। 2009 में Pingali Venkayya के सम्मान में एक डाक टिकट भी जारी किया गया। आंध्र प्रदेश सरकार ने 2014 में भारत रत्न के लिए उनके नाम की सिफारिश की थी। 2015 में तत्कालीन शहरी विकास मंत्री द्वारा एआईआर विजयवाड़ा का नाम बदलकर वेंकैया के नाम पर कर दिया गया था।
पीसीएस परीक्षाओं से जुड़ी हर ज़रूरी जानकारी के लिए हमने शुरू किया है एक नया कार्यक्रम साइंस this week. ये कार्यक्रम हर रविवार दोपहर 12 बजे दृष्टि पीसीएस चैनल पर प्रसारित होता है।